YouTube channel में आपका स्वागत है। आज जो नया चैप्टर है वह है मानव स्वास्थ्य और रोग। इसमें हम डिटेल में मानव में के स्वास्थ्य पे होने वाले रोगों और उसकी प्रतिरक्षा प्रणाली को डिटेल में पढ़ेंगे। अगर हम बात करते हैं पुरानी धारणा की, तो यह बताया गया कि शरीर में विशेष प्रकार के तरल होते हैं जिसको हम इंग्लिश में ह्यूमर कहते हैं। यह तरल ही निर्धारित करते हैं कि वह इंसान स्वस्थ रहेगा या बीमार हो जाएगा। यूनान के एक वैज्ञानिक थे जिनको हम हिपोक्रेट्स कहते हैं। हिपोक्रेट्स को आधुनिक चिकित्सा का जन्मदाता कहा जाता है। इन्होंने एक अवधारणा, एक परिकल्पना दी। क्या कहा उन्होंने कि यदि किसी इंसान का यकृत, लीवर, लीवर से एक रस निकलता है जिसको हम पित्त रस कहते हैं। यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ से लीवर, यकृत से एक पित्त रस निकलता है जिसको बाइल जूस कहते हैं। यदि किसी व्यक्ति का पित्त रस काले रंग का है तो उसके शरीर का तापमान हमेशा अधिक रहेगा, या ये कह सकते हैं कि उस इंसान को बुखार रहेगा। साथ में हमारे आयुर्वेद ने भी इस परिकल्पना की को समर्थन दिया कि अगर ये तरल का जो अनुपात है शरीर में वो अगर बिगड़ता है तो उससे इंसान क्या हो जाएगा, रोगी हो जाएगा। हिपोक्रेट्स की यह परिकल्पना तब ख़त्म हो जाती है जब उसी समय एक वैज्ञानिक बाद में हुए जिनको हम विलियम हार्वे कहते हैं। विलियम हार्वे ये वैज्ञानिक है जिन्होंने शरीर में किस तरीके से किससे रक्त घूमता है, हृदय कहाँ पे स्थित होता है और हृदय से जो नलियाँ निकलती हैं वो कहाँ कहाँ तक जाती हैं। ये कह सकते हैं कि शरीर के पूरे परिसंचरण तंत्र का जो सबसे पहले डिटेल में व्याख्या दिया वो विलियम हार्वे थे, और इसीलिए विलियम हार्वे को रक्त परिसंचरण का पितामह, फादर ऑफ हीमेटोलॉजी कहा जाता है। इन्होंने डिटेल में बताया रक्त के परिवहन को। तो इन्होंने कहा, और उसी समय जब विलियम हार्वे दिए और फिजिक्स के दौरान कुछ वैज्ञानिकों ने जब थर्मामीटर का निर्माण किया तो थर्मामीटर क्या होता है, जिससे यह निर्धारित होता है कि हम सभी इंसानों का तापमान क्या होता है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो हर इंसान का जब एक निश्चित तापमान होता है तो जो हिपोक्रेट्स की परिकल्पना दी गई थी वह पूरी तरीके से क्या हो जाती है, खारिज हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि स्वास्थ्य वास्तव में होता क्या है, मानव स्वास्थ्य है क्या। मानव स्वास्थ्य की पुरानी जो धारणा थी वो ये कहती है, पुरानी धारणा के अनुसार, कि यदि कोई इंसान, कोई व्यक्ति है, यदि उसके शरीर में कोई भी रोग नहीं है, वो निरोगी है, तो वह स्वस्थ है।
लेकिन यह पुरानी जो धारणा है यह पूरी तरीके से सही नहीं है। कारण क्या है उसका कि यदि इंसान देखने में शारीरिक रूप से पूरी तरीके से स्वस्थ है, लेकिन यदि उसकी मानसिक अवस्था सही नहीं है, वह किसी को भी मार सकता है, किसी को चोटिल पहुंचा सकता है, तो इसका मतलब वह पूरी तरीके से स्वस्थ नहीं है। वर्तमान में ये तीन बिंदु बताए गए कि ये कोई इंसान स्वस्थ तभी माना जाएगा जब वह शारीरिक रूप से स्वस्थ हो, मानसिक रूप से स्वस्थ हो और वह सामाजिक रूप से उसका स्वास्थ्य जो है बहुत बढ़िया है। यदि कोई इंसान रह रहा है समाज में, मोहल्ले में, और वो सबसे लड़ ही रहा है, वो उसका व्यवहार इस तरीके से है कि वह सबसे लड़ाई कर रहा है, तो वह स्वस्थ नहीं माना जाएगा। यह थी रोग की एक स्वस्थ इंसान की धारणाएं या बिंदु। इन तीन बिंदुओं में जो इंसान स्वस्थ है उसी को माना जाता है कि वह पूरी तरीके से उसका स्वास्थ्य बेहतर है। अगर हम रोग की बात करते हैं, रोग की धारणा या रोग की परिभाषा क्या होगी कि जब यह व्यक्ति किसी को रोग हो जा रहा है तो उस रोग से उसका एक अंग प्रभावित हो या उससे कई अंग प्रभावित हों, या ये कह सकते हैं कि उस इंसान का पूरा अंग तंत्र प्रभावित हो जाए। तो इस तरीके से जो रोग शरीर में जो बदलाव आ जाते हैं, जो विकृत आ जाती है, जो लक्षण उत्पन्न होते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, रोग कहते हैं। क्योंकि विभिन्न शारीरिक लक्षण जो प्रकट होते हैं वह भी रोग उत्पन्न करते हैं। अब आगे हम समझते हैं। अब बाद में biology में जब और रिसर्च हुई तो यह भी पता चला कि जो शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र है, प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यून सिस्टम, यह होता क्या है। प्रतिरक्षा तंत्र ये होता है कि जब सूक्ष्म जीव, ऐसे जीव जो हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं, वो हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं, तो उन जीवों को खत्म करने का, रोकने का काम जो हमारे शरीर के अंदर होता है उसी को हम क्या कहते हैं, प्रतिरक्षा प्रणाली। यह जो प्रतिरक्षा प्रणाली है यह जो है दो तरीकों से प्रभावित होती है। दो सिस्टम मानव के शरीर में है, एक जिसको हम तंत्रिका तंत्र कहते हैं, नर्वस सिस्टम, और जो दूसरा है वह है अंतःस्रावी तंत्र, जिसको हम इंडोक्राइन सिस्टम कहते हैं। अब ये जो तंत्रिका तंत्र है जिसको नर्वस सिस्टम कहते हैं, अगर इसकी बात करें तो मनुष्य का जो मस्तिष्क है, ब्रेन है, और जो स्पाइनल कॉर्ड, रीढ़ रज्जु है ये, और साथ में जो तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं, यह तीनों मिल के एक इंसान के अंदर नर्वस सिस्टम का निर्माण करती हैं। और ये पूरे तरीके से कोश शरीर की हर जो व्यवस्था है, शरीर को सूचना देना, शरीर को और बेहतर बनाना, जिससे कि वह संतुलित रह सके और अपने प्रतिरक्षा प्रणाली को बेहतर कर सके।
साथ में अगर हम अंतःस्रावी तंत्र को पढ़ते हैं, इंडोक्राइन को पढ़ते हैं, तो वो ग्रंथियां जो अपने केमिकल्स, अपने रसायन को, अपने हार्मोन्स को सीधे रक्त में छोड़ती हैं, वो ग्रंथियां ध्यान से समझिएगा, वो ग्रंथियां जो रक्त को सीधे रक्त, हार्मोन्स को सीधे रक्त में छोड़ती हैं, वह सभी ग्रंथियां क्या होती हैं, अंतःस्रावी या इंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं। कुछ यहाँ पे नाम दिए गए हैं। पीयूष ग्रंथ जो मस्तिष्क में पाई जाती है, जिसको अंग्रेजी में पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, इसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। साथ में गले में एक ग्रंथि होती है जिसको थायराइड ग्रंथि कहते हैं, यह भी, इससे भी हार्मोन्स निकलते हैं और यह भी शरीर के इम्यून सिस्टम और उसकी उपापचयी दर को क्या करता है, नियंत्रित करता है। तो इस तरीके से ये दो तंत्र हमारी प्रतिरक्षा तंत्र को प्रभावित करते हैं। अब हम समझते हैं कि हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक। हमारे NCERT में तीन बिंदुओं को दिया गया जिसमें ये बताया गया कि ये किस तरीके से हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। पहला जो बिंदु है वो है आनुवांशिक विकार, जेनेटिक डिसऑर्डर। जो दूसरा है वो है संक्रमण, इन्फेक्शन बिंदु, और जो तीसरा है वो है जीवन शैली, लाइफ स्टाइल, हम जीते कैसे हैं। अब बिंदु, इन बिंदुओं को हम डिटेल में समझते हैं। जो पहला है आनुवांशिक विकार, जेनेटिक डिसऑर्डर। अब यहाँ पे कि कोई बच्चा पैदा हुआ और वो पूर्ण रूप से स्वस्थ नहीं है, या पूरा उसका जो शरीर, एक स्वस्थ बच्चे का जो शरीर होना चाहिए वो उस तरीके से नहीं है, वो हो सके उनमें जो विशेष अंग बन गए हो या किसी भी अंग का निर्माण न हो पाया हो, जेनेटिक डिसऑर्डर हो गए, या फिर ये कह सकते हैं कि उनके शरीर में कुछ ऐसे बदलाव हुए जो सामान्य नहीं हैं। इसके पहले हमने डिटेल में जेनेटिक्स में, आनुवांशिकता में हमने आनुवांशिक रोगों को, जेनेटिक डिसऑर्डर को डिटेल में पढ़ लिया था, जैसे वर्णांधता, colour blindness, sickle cell anaemia, thalassaemia, इसको हम लोगों ने डिटेल में पढ़ लिया था। और साथ में जैसे गुणसूत्रों की संख्या में बदलाव हो जाए, डाउन सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम, ये सब रोग क्या होते हैं, आनुवांशिक रोग होते हैं, जिससे कि उस व्यक्ति में क्रियात्मक या फिर जो शारीरिक क्या हो जाते हैं, बदलाव हो जाते हैं, जिससे कि वह पूरी तरीके से स्वस्थ नहीं होता। ये ऐसे रोग होते हैं जिनका कोई भी उपचार नहीं है, आनुवांशिक रोगों का उपचार संभव नहीं है। अब हम बात करते हैं संक्रमण, इन्फेक्शन की। बालक स्वस्थ पैदा हो गया, लेकिन जब वो समाज में आया, इस वातावरण में आया, तो उससे उसको इन छोटे-छोटे जो जीव होते हैं, माइक्रोब्स होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, उससे लड़ना पड़ता है। वो सूक्ष्म जीव कौन से हैं? विषाणु है, वायरस। इससे यह भी क्या करता है, रोग उत्पन्न करता है। एड्स जो एचआईवी वायरस से होता है, पोलियो, डेंगू, ऐसे रोग, चिकनगुनिया, यह सब विषाणु यानी वायरस से उत्पन्न होते हैं। अब हम बात करते हैं अगर बैक्टीरिया की, जीवाणुओं की, तो जीवाणु से टाइफाइड, हैजा, टीबी और बहुत से रोग बैक्टीरिया जीवाणु से होते हैं। बात करते हैं हम कवक की, फंजाई से, इससे दांत, खास खुजली और कई तरह की बीमारियां मानव में फैलती हैं। कृमि, जिनको हम वॉर्म कहेंगे, यह भी क्या करती हैं, यह भी रोग उत्पन्न करते हैं और इससे हाथी पांव और एस्केरिस से एस्केरिएसिस बीमारी होती है। तो यह वर्म भी क्या करते हैं, मानव में विभिन्न विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न करते हैं। अब हम बात करें प्रोटोजोआ की, जो प्रोटोजोआ होते हैं जैसे अमीबा हुआ, या फिर हम बात करें जो मलेरिया परजीवी होते हैं, जिसको हम मलेरिया परजीवी साथ में पेचिस एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के द्वारा पेचिस रोग होता है और प्लाज्मोडियम के द्वारा क्या होता है, मलेरिया रोग उत्पन्न होता है। इन सब रोगों को हम डिटेल में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। और जो तीसरा बिंदु है वो है जीवन शैली, हमारी लाइफ स्टाइल। वर्तमान समय में अधिक कार्य करने की क्षमता, मानसिक तनाव लेने की वजह से हमारी जो जीवन शैली है वो पूरी तरीके से बदल गई है। बात करें उठने जागने खाने पीने का कोई टाइम टेबल नहीं रहता, नशीली वस्तुओं का सेवन, आजकल किशोर या कुछ ऐसे लोग हैं जो कि या फिर अधिक प्रेशर की वजह से या संगत की वजह से नशीले पदार्थों का सेवन करते हैं, जिससे कई प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं। बात करें अगर हम अधिक, अगर कोई इंसान शराब अधिक पीता है तो उससे लीवर यानी ये यकृत खराब होने का खतरा बना रहता है। यदि कोई आदमी ड्रग्स लेता है तो उससे मानसिक चेतना और यहाँ तक कि कह सके पागलपन हो सकता है। और साथ में आधुनिक समय में इंसान अपने व्यायाम या एक्सरसाइज के लिए समय नहीं निकाल पाता, जिससे भी रोग उत्पन्न होते हैं। तो ये तीन बिंदु दिख NCERT में दिया हुआ है कि किस तरीके से हमारे अंदर रोग उत्पन्न होते हैं। तो यहाँ पे ये टॉपिक पूरा हो जाता है। इसके आगे हम रोग और साथ में जीवाणुओं से उत्पन्न रोगों के बारे में अगले वीडियो में डिटेल में पढ़ेंगे। आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thank you.